Dosto ish video maine मैं आपको बताने वाला हूं कि अपने Mobile ki Photos को अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में कैसे डालें। चलिए मैं आपको बता देता हूं, बस एक मिनट का काम है। तो दोस्तों इसके लिए आपको चाहिए होगा एक डेटा केबल। अगर आपके पास टाइप सी चार्जर है तो उसका जो केबल होता है वो निकाल लीजिए, वही आपका डेटा केबल बन जाएगा। अगर आपके पास डेटा केबल नहीं है तो आप किसी भी Mobile की दुकान पर जाइए, वहाँ पर आपको 50 से 60 रुपये में एक अच्छा डेटा केबल मिल जाएगा, तो उसको परचेज़ कर सकते हैं। तो अगर आपके पास डेटा केबल है तो आपको अपने Mobile को अपने लैपटॉप से कनेक्ट करना है। कनेक्ट करने के लिए क्या करना है, डेटा केबल का जो यूएसबी वाला हिस्सा होता है उसको आप अपने लैपटॉप के यूएसबी वाले पोर्ट में कनेक्ट कर दीजिए। अगर कंप्यूटर है तो कंप्यूटर के सीपीयू में यूएसबी पोर्ट होता है उसमें लगा दीजिए। इसके बाद जो चार्जिंग वाला हिस्सा है उसको आप अपने Mobile से कनेक्ट कर दीजिए। तो मैंने अपना Mobile अपने लैपटॉप से यूएसबी केबल की मदद से कनेक्ट कर दिया है। देखिए इस प्रकार से नोटिफिकेशन भी आ गया है। अब इसके बाद आपको जाना है this PC में। यहाँ देखिए आपके डेस्कटॉप पर this PC का ऑप्शन होगा, इसको आप डबल क्लिक करके ओपन कर लीजिए। This PC में आने के बाद यहाँ पर आपको किनारे जो this PC का ऑप्शन दिख रहा है इसी पर आपको क्लिक करके रखना है। इसके बाद यहाँ पर आपके सभी स्टोरेज डिवाइसेस हो जाएंगे और यहाँ देखिए आगे या पीछे कहीं ना कहीं आपको आपका Mobile शो हो जाएगा। देखिए मेरा Mobile है Redmi 11 Prime, तो यहाँ पर ये शो कर रहा है। आपका जो भी Mobile होगा वो यहाँ कहीं शो कर देगा। तो अब आपको उस पर डबल क्लिक करके इसको ओपन करना है। तो यहाँ पर दिखा रहा है this folder is empty. तो ऐसा इस वजह से हो रहा है क्योंकि मैंने अभी परमिशन नहीं दिया है। तो अगर आपका Samsung का Mobile है तो उसमें परमिशन नहीं देना होता है, डायरेक्ट यहाँ पर आपका फोल्डर्स आ जाता है। लेकिन अगर आपका Redmi, Oppo, Vivo या Realme का Mobile है तो उसमें आपको पहले अपने Mobile से परमिशन देना होता है। तो परमिशन देने के लिए क्या करना है, आप अपने Mobile में आइए, नोटिफिकेशन बार को स्क्रॉल कीजिए, फिर ऊपर आपको एक नोटिफिकेशन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, तो एक ऑप्शन है फाइल ट्रांसफ़र का, आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसा आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका Mobile दोबारा से कनेक्ट होगा। अब आप फिर से this PC में आ जाइए और यहाँ पर आप अपने डिवाइस को दोबारा से ओपन कीजिए। अब यहाँ देखिए मेरा इंटरनल स्टोरेज शो करने लग गया है। अगर आपका एसडी कार्ड होगा तो वो भी यहाँ बगल में शो करेगा। तो जहाँ पर भी आपका फ़ोटो है उसको ओपन कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं इंटरनल स्टोरेज को ओपन कर लेता हूँ। इंटरनल स्टोरेज में आने के बाद यहाँ पर देखिए सभी फोल्डर्स आ गए हैं। अब आपका फ़ोटो जिस भी फोल्डर में है उस फोल्डर में चले जाइए। तो यहाँ से मैं चला जाता हूँ डाउनलोड्स वाले फोल्डर में। तो यहाँ देखिए मैंने कुछ फ़ोटोज़ वगैरह डाउनलोड करके रखे हैं। अब इन फ़ोटोज़ को मुझे अपने लैपटॉप में डालना है। तो सबसे पहले इनको कॉपी करना होगा। कॉपी करने के तीन चार तरीके हैं, मैंने बहुत सारी वीडियो में बताए हुए हैं, लेकिन मैं आपको फिर बता दे रहा हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। मेरा यही उद्देश्य होता है कि आप लोग को कोई तकलीफ ना हो कोई भी काम करने में। ओके, अगर आपको कोई एक फ़ोटो कॉपी करना है तो आपको क्या करना है, उस फोटो पर एक बार क्लिक कर दीजिए, वो फ़ोटो सेलेक्ट हो जाएगा। ये आप देख सकते हैं ये सिलेक्ट हो गया। इसके बाद आप अपने कीबोर्ड में कंट्रोल सी दबा दीजिए या फिर आप क्या कीजिए, इस फोटो पर माउस का कर्सर रखकर माउस का राइट बटन दबा दीजिए, फिर नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा कॉपी का। जैसा आप इस पर क्लिक करेंगे आपका ये फ़ोटो कॉपी हो जाएगा। अब मान लीजिए आपको एक से अधिक फ़ोटो को सिलेक्ट करना है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने कीबोर्ड में कंट्रोल बटन को दबा कर रखना है और जितने भी फ़ोटो को आप सिलेक्ट करना चाहते हैं सब पर माउस से क्लिक करते हुए चले जाइए। ये देखिए मैं बीच बीच से सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो आपको कंट्रोल बटन को छोड़ना नहीं है, जितना भी फ़ोटो आपको कॉपी करना है सबको माउस से सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद आप कंट्रोल बटन को छोड़ दीजिए। ये फ़ोटो सिलेक्ट हो गए। अब इसको कॉपी करने के लिए आप कंट्रोल सी दबा दीजिए या फिर आप किसी एक फ़ोटो पर माउस का कर्सर रखकर माउस का राइट बटन दबाइए, फिर यहाँ कॉपी का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ जैसे आप कॉपी पर क्लिक करेंगे तो आपका ये फ़ोटो कॉपी हो जाएगा। तीसरा तरीका भी मैं आपको बता देता हूँ। अगर मान लीजिए आपको सभी फाइल्स को एक ही बार में कॉपी करना है तो आपको क्या करना है, अपने माउस से डबल क्लिक कीजिए और ऐसे इस लाइन को खींचते हुए जहाँ तक आप ले जाएंगे इस बीच में जितने भी फाइल्स आएंगे सब सेलेक्ट हो जाएंगे। इसके बाद आप कंट्रोल सी दबाकर कॉपी कर सकते हैं या फिर आप कहीं पर माउस का कर्सर रखकर माउस का राइट बटन दबा दीजिए, फिर यहाँ से भी कॉपी कर सकते हैं। कंट्रोल ए करके भी आप सभी फाइल को एक ही बार में सिलेक्ट कर सकते हो। ओके, तो मैंने आपको कॉपी करने के तीन तरीके बता दिए। अगर आपको नहीं समझ में आया तो वीडियो को रिपीट करके देख लीजिए, या फिर इस पर मैंने एक अलग से वीडियो बनाया है कि फाइल्स को कॉपी कैसे करें, उसको भी देख सकते हैं। तो यहाँ से मैं केवल एक फ़ोटो को कॉपी कर लेता हूँ। मैंने एक फ़ोटो कॉपी कर लिया है। अब इसको पेस्ट करना है, तो इसको जहाँ पर भी आप पेस्ट करना चाहते हैं उस फोल्डर में आ जाइए। तो यहाँ से आप बैक हो जाइए। यहाँ देखिए आपको छोटा सा एक एरो दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप बैक जा सकते हैं। यहाँ से बैक आ जाइए। अब हम लोग अपने Mobile से बाहर आ चुके हैं। अब आपको अपनी इस फ़ोटो को जिस भी फोल्डर में डालना है उस फोल्डर को ओपन कर लीजिए। अगर आप इस फोटो को डेस्कटॉप पर रखना चाहते हैं तो डेस्कटॉप पर आ जाइए और कहीं भी खाली जगह पर माउस का कर्सर रखकर माउस का राइट बटन दबा दीजिए। फिर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा पेस्ट का। जैसे आप पेस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी फ़ोटो कॉपी किए होंगे सब यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। ये देखिए, ये फ़ोटो मैंने अभी अपने Mobile से कॉपी किया था और ये यहाँ पर पेस्ट हो गया है, ये आप देख सकते हैं। अगर आपने बहुत सारे फ़ोटोज़ को कॉपी किया होगा तो सब यहाँ पर पेस्ट हो जाएगा। आप चाहें तो उसको किसी भी फोल्डर में डाल सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं ये फोल्डर ओपन कर लेता हूँ ए बी सी डी करके। अब यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ से राइट क्लिक करना है, पेस्ट पर क्लिक करना है। अब देखिए ये फ़ोटो यहाँ पर भी पेस्ट हो गया है। तो इस प्रकार से आप अपने Mobile के फ़ोटोज़ को अपने लैपटॉप में बहुत ही आसानी से डाल सकते हैं। अगर आप अपने लैपटॉप से कोई फ़ोटो को अपने Mobile में डालना चाहते हैं तो सेम यही प्रोसेस है, कॉपी करके आप अपने Mobile में जाकर पेस्ट कर दीजिए। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ लीजिएगा।